मुख्य मंत्री योगिया अधितिनात की अध्यक्षिता में हुई कैबनेट बैठक में ग्रीन हाइडोजन नीती सहित कई प्रस्तावों को मंजूरी दे दी गई है वही निजी जलकूपों पर फ्री बिजली कनेक्शन देने के प्रस्ताव को भी मंजूरी दी गई है हाइडोजन नीती को मंजूरी दे दी गई है इसके बाद प्रदेश के विबन शेहरों में ग्रीन हाइडोजन उत्पाधन हाइडोजन बस सहित अन्यवाहन चलाने की योजना साकार हो सकेगी बैठक में किसानों के हित में बड़ा फैसला लिया गया है कैबनिट ने निजी जलकूप पर मुफ्त बिजली कनेक्शन देने के फैसले पर सहमती दे दी है इससे प्रदेश के देड़ करोड किसानों को मुफ्त कनेक्शन का लाब मिलेगा ये योजना एक अप्रेल 2023 से लागू होगी जिसके बाद से बकाया निजी जलकूप का बिल नहीं जमा करना होगा कैबनेट बैठक के बाद मंतरी सुरेश खन्ना, नंदगोपाल, नंदी, एके शर्मा और सुर्पताप शाही ने बैठक में दिये गए निर्नयों की जानकारी दिए आज में ग्रामीन नलकूप लगवग 14,43,000 हैं और सहरी नलकूप 5,188 हैं दोनों ही पकार के नलकूपों पे क्योंकि कई बार ग्रामीन शित्व जो है वो सहर बन जाता है, नगफ पंचायत बन जाता है, पुशी दिन पहले हमारे ही कारेकाल में लगवग 200 ग्राम पंचायत को नगफ पंचायति ने बनाया, तो इस बार हमने शहरी और ग्रामीन का फरक मर्च कर दिया कर दिया, हमने स्ट्रीट करने का नेड़े लिया, यह इस आज के नेड़े का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंशा है, अब डेर करोर किसानों को यह इस गोशना से फाइदा होने का वाला है, और उनके डेर करोर किसानों की अगर 5 के हिसाब से आगर आप देखें तो लगवक 6-7 करोझ करों लोगौन को पाइदा किया जाए तो 67 करों लोगों को यह किसान लोगों को फाइदा होने वाला है, और इस और इसमीं में वढ़ते हुए मक्खा की मान, खास्त आ इसके उब्योगता काफी तेजी से बड़ी है वर्न ट्रिलियन युएस प्यालर्ड एकॉनमी के भी तर जो के इंडस्टीड आएंगी उनके आया पॉल्टी फीड के लिए आएंगी उनके दिया हम कैसे चारा उपलत करवा सके तो तरश्टीज से एक जापक कारिकरम चलाने का फैसला तो भी आतनाजी की सरकार ने किया है जिसमें चार वर्ष में हम लोग एक्सोट करोड़ प्रच्पन लाग तुटिया खर्च करेंगे और यह हमारा प्रियास होगा कि एक लाग हेक्टेर के भीतर खेती करके लगए ग्यारा एक लाग से लेकर के दो लाग हेक्टेर के बीतर रुष का दैरा बढ़ाएंगे और 11 लाग मेट्रिक टन हम उत्तर परिश्का बढ़ाएंगे